हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम पढ़ेंगे SUBJECT VERB AGREEMENT का पार्ट टू, और इस क्लास में हम देखेंगे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स, कुछ ट्रिकी कॉन्सेप्ट्स जो कि बहुत ही यूजफुल रहेंगे आपके लिए, सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए और सभी एसएससी एग्जाम्स के लिए। इस तरह के क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं बैंकिंग एग्जाम में और एसएससी एग्जाम में, और इनका यूज़ होता है फिलर्स में, सेंटेंस करेक्शन में, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में। तो चलिए देखते हैं इन कॉन्सेप्ट्स को। देखिए, यहाँ पर मैंने कुछ कॉन्सेप्ट्स बताए हैं और जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है वन थर्ड ऑफ, ठीक है, ये फ्रैक्शंस होते हैं। यहाँ पर लिखा है थ्री फोर्थ। तो इसमें, इसमें आप हमेशा ये याद रखिए कि वन के बाद, देखिए वन के बाद हम किसी भी नाउन में एस नहीं लगाते, ठीक है, तो जो करेक्ट जो एक्सप्रेशन है वो वन थर्ड है। और वन के बाद, वन के अलावा कोई भी न्यूमेरल हम यूज़ करेंगे टू थ्री फोर, तो उसके बाद हम हमेशा नाउन में एस लगाएंगे। देखिए थ्री में एस लगा हुआ, थ्री फोर्थ में हम हमेशा यहाँ पर एस लगाएंगे, वन थर्ड में हम एस नहीं लगाएंगे। तो एक तो आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। दूसरा, वन थर्ड के बाद जो अनकाउंटेबल नाउन आएगी तो अनकाउंटेबल नाउन जो होती है वो हमेशा सिंगुलर होती है, हमेशा ये ध्यान रखिए। और काउंटेबल नाउन जो होगी उसका जो वन थर्ड होगा वो हमेशा प्लूरल ही होगा, ठीक है। जैसे ये सौ स्टूडेंट हैं तो सौ स्टूडेंट का जो वन थर्ड होगा वो हमेशा प्लूरल ही होगा। तो एक तो आप ये कॉन्सेप्ट याद रखिए, सेम कॉन्सेप्ट इसमें है, इसमें केवल आपको बस एस याद रखना है कि थ्री के बाद थ्री फोर्थ या टू थर्ड इनमें आपको एस लगाना है। और अनकाउंटेबल नाउन सिंगुलर होगी और काउंटेबल नाउन प्लूरल होगी। तो इस तरीके से कॉन्सेप्ट्स को आपको समझना है, रूल्स को रटना नहीं है, क्योंकि रूल्स एग्जाम में याद नहीं रहते, रूल्स कंफ्यूज कर देते हैं आपको। कॉन्सेप्ट्स और लॉजिक को आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पर देखिए one third of the milk was used, ठीक है, तो मिल्क अनकाउंटेबल नाउन है, वन थर्ड में एस नहीं लगाया तो ये सेंटेंस सही है आपका, ठीक है। अब यहाँ पर थर्ड में एस नहीं लगाया, यहाँ पर स्टूडेंट्स जो कि काउंटेबल है तो उसमें एस लगाना पड़ेगा आपको, तो स्टूडेंट में एस लगाए और चूंकि ये नाउन काउंटेबल है तो इसमें हैव लगा हुआ है, ये सेंटेंस सही है। तो इस तरीके से आपको रटना नहीं है, चीज़ों को समझना है। स्टूडेंट्स जितने भी होंगे, सपोज सौ स्टूडेंट हैं या पचास स्टूडेंट हैं या बीस स्टूडेंट हैं, उसका वन थर्ड जो होगा वो हमेशा प्लूरल ही होगा, ठीक है। और अनकाउंटेबल नाउन है, एक किलो दूध है तो एक किलो दूध का अगर सौ ग्राम या दो सौ ग्राम भी आप देखते हैं तो वो भी अनकाउंटेबल ही होगा, क्योंकि अनकाउंटेबल का कितना भी आप फ्रैक्शन कर दें वो अनकाउंटेबल ही रहेगा, और प्लूरल का आप कितना भी फ्रैक्शन कर दें तो वो प्लूरल ही रहेगा, ठीक है। नॉर्मली जो स्टूडेंट्स होते हैं वो दस बीस पचास होते हैं। नॉर्मली हम ऐसे नहीं बोलेंगे कि दो स्टूडेंट हैं और उसका हम बोल रहे हैं कि वन थर्ड, तो नॉर्मली हम ऐसा नहीं करते।
इसको आप ध्यान रखें। अब यहाँ पर देखिए थ्री फोर्थ लिखा है, तो थ्री के बाद हम एस लगाएंगे तो ये सही है, मिल्क अनकाउंटेबल नाउन है तो इसलिए यहाँ पर वॉज लगाया है, ये सेंटेंस सही है। और यहाँ पर स्टूडेंट्स है तो प्लूरल होगा ये यहाँ, और इसके बाद ये वर आएगा तो ये सही है सेंटेंस। अब इसमें सेंटेंस गलत कब होगा? गलत जब होगा जब यहाँ पर आप जैसे यहाँ पर थर्ड में आप एस लगा देंगे तो वन के बाद एस नहीं आएगा, यहाँ से आप एस हटा देंगे तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मिल के बाद आप वर लगा देंगे तो ये गलत हो जाएगा, यहाँ पर स्टूडेंट्स में से एस आप हटा देंगे तो ये गलत हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको कॉन्सेप्ट्स को याद रखना है। अब आप देखिए परसेंट, तो परसेंट एक क्वांटिटी है, वो सिंगुलर में होगी हमेशा। Ten percent of the work, work जो है वो अनकाउंटेबल नाउन है, तो उस वर्क का कितना भी हिस्सा हो वो अनकाउंटेबल ही होगा, तो इसलिए यहाँ पर आपका ये इज आया है जो कि सही है। और ninety percent of the students have passed, तो स्टूडेंट्स की जो संख्या है नाइन, उसका जो उसका जो नाइन्टी परसेंट होगा वो हमेशा प्लूरल ही होगा, तो इसलिए यहाँ पर आपको एस लगाना है और यहाँ पर आपको हमेशा हैव लगाना है, हैज़ नहीं आएगा। इस तरीके से इन कॉन्सेप्ट्स को आपको देखना है। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि मोर देन वन या मोर क्वेश्चन देन वन या मोर सिटी देन वन, ठीक है, तो इसको भी मैं समझा देता हूँ आपको। देखिए मोर देन वन जो है वो सिंगुलर है। जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखिए कि मोर देन वन में आप सबसे पहले वन को देखिए, वन क्या है, सिंगुलर, तो सिंगुलर के बाद हम सिंगुलर सब्जेक्ट ही तो रखेंगे, तो यहाँ पर स्टूडेंट जो होगा वो सिंगुलर में आएगा। मतलब वन के बाद कोई भी नाउन आएगी वो सिंगुलर में आएगी, क्योंकि वन सिंगुलर होता है, और चूंकि नाउन ये सिंगुलर है इसलिए वर्ब भी सिंगुलर में आएगी। और मोर देन वन के स्थान पर यदि आप more than two, more than three, more than five, more than twenty यदि रखते हैं तो वो डेफिनेटली प्लूरल हो जाएगी, नाउन प्लूरल हो जाएगी, और नाउन जब प्लूरल होगी तो ये सब्जेक्ट, ये जो वर्ब है ये भी प्लूरल हो जाएगा। तो ये सारे करेक्ट सेंटेंसेस यहाँ पर मैंने दिए हैं। ये तीसरा जो सेंटेंस है इसमें जो नाउन लगाई है ये वन या टू के आगे ना लगाते हुए मोर के आगे लगाया है। तो हमेशा आप ध्यान रखिए कि मोर का मतलब होता है कि इससे ज़्यादा, ठीक है, तो इसलिए मोर के बाद जो नाउन यहाँ पर आएगी ये हमेशा प्लूरल में आएगी। और ये जो पूरा एक्सप्रेशन है मोर स्टूडेंट्स देन वन, ये प्लूरल माना जाएगा। तो ये तीनों सेंटेंस आपके जो यहाँ पर दिए हैं ये करेक्ट सेंटेंसेस मैंने यहाँ पर ये दिए हैं। अब देखिए मोर देन वन क्वेश्चन, अब वन के बाद यहाँ पर क्वेश्चन लगा दिया है तो ये सेंटेंस गलत हो गया क्योंकि वन के बाद सिंगुलर सब्जेक्ट आएगा। मोर देन वन क्वेश्चन ये सही है क्योंकि वन के बाद क्वेश्चन लगाया है और क्वेश्चन के बाद हैज लगाया है, तो ये सेंटेंस सही है आपका। इस तरीके से कॉन्सेप्ट्स को याद करना है, रटना नहीं है आपको किसी भी चीज़ को। अब आप देखिए मोर देन टू हंड्रेड, हंड्रेड में एस लगा दिया, डिजिट के बाद जब हंड्रेड आएगा तो उसमें एस नहीं लगाएंगे, तो ये आपका गलत हो गया। More than two hundred soldiers were killed in that battle, ये सेंटेंस सही है क्योंकि मोर देन टू प्लूरल होगा और प्लूरल के बाद वर आएगा, तो ये सेंटेंस सही है।
More students than we expected has passed, ये हैज लगा दिया यहाँ पर, गलत है ये, क्योंकि स्टूडेंट्स प्लूरल है, ठीक है। मोर स्टूडेंट, यहाँ पर स्टूडेंट में से एस हटा दिया तो ये गलत है, क्योंकि मोर के बाद जो नाउन आएगी वो प्लूरल में आएगी। और तीसरा सेंटेंस पूरी तरीके से, पूरी तरीके से सही है, क्योंकि यहाँ पर एस भी लगाए, मोर के बाद हम एस लगाएंगे, और यहाँ पर ये हैव भी लगाए, तो इसलिए ये सेंटेंस सही है। तो इसमें मैं आपको रूल नहीं बता रहा हूँ, इसमें मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। कॉन्सेप्ट आपको हमेशा के लिए याद रहेंगे और आप हमेशा लॉजिक अप्लाई करेंगे तो आप कभी भी गलती नहीं करेंगे एग्जाम में। कुछ और देखते हैं, more milk than we consume has been given to us, सही है, क्योंकि मिल्क जो होगा वो हमेशा अनकाउंटेबल ही होगा, ठीक है, और मिल्क में यहाँ तो एस लगा ही नहीं सकते, ये तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। More milk than we consume, ये हैव हो गया तो हैव गलत हो गया यहाँ पर ये, क्योंकि अनकाउंटेबल के साथ हम हैव नहीं लगाएंगे, ये सही है यहाँ पर has. More questions have been asked, ये सही है क्योंकि मोर के बाद क्वेश्चंस लगाए। More questions than we guessed have been asked, ये भी सही है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट्स आप क्लियर करिए। और देखिए इस तरह के कभी-कभी क्वेश्चंस आते हैं कि singer after singer, page after page, ठीक है, year after year, day after day, इस तरह के सिचुएशंस में ये परफॉर्म लिखा हुआ है यहाँ पर, हम हमेशा सिंगुलर नाउन का यूज करते हैं। जैसे उसने वह पेज के बाद पेज पढ़ रही थी, वह एक एक करके पेज पढ़ रही थी। सपोज ये सेंटेंस या, या कोई भी सेंटेंस है, सपोज ये सेंटेंस है, singer after singer was coming to perform, मतलब एक के बाद एक सिंगर परफॉर्म करने के लिए आ रहे थे, ठीक है। तो इस तरह के, इस तरह के एक्सप्रेशंस में हम हमेशा ये जो आफ्टर होता है, आफ्टर के पहले और आफ्टर के बाद में सिंगुलर नाउन का ही हम यूज करते हैं। Row upon row, singer after singer, rows upon rows, ये गलत हो गया क्योंकि इसका मतलब होता है एक के बाद एक, <coughs> और इस तरह के एक्सप्रेशंस में हम हमेशा सिंगुलर नाउन का ही प्रयोग करते हैं। तो ये सेंटेंसेस सारे आप पढ़ सकते हैं यहाँ पर, गलत और सही सेंटेंस मैंने इसलिए दिए हैं ताकि आपको एक आइडिया लगे कि कौन सा सेंटेंस गलत है और वो क्यों गलत है, और कौन सा सेंटेंस सही है और वो क्यों सही है। यहाँ पर ये वन ऑफ द वाले देखते हैं, वन ऑफ हिज फ्रेंड्स। देखिए इस तरह का जो एक्सप्रेशन होता है जिसमें वन के बाद एक नाउन लिखी है और उसके बाद फिर वर्ब लिखी है, तो वन के बाद जो नाउन आएगी वो हमेशा प्लूरल में आएगी और जो वर्ब आएगी वो सिंगुलर में आएगी। One of his friends is going to Agra, मतलब उसके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं और उसमें से एक फ्रेंड जो है वो आगरा जा रहा है। फ्रेंड्स उसके बहुत बहुत सारे हैं, तो इसलिए यहां पर फ्रेंड्स लगेगा, और चूंकि एक फ्रेंड आगरा जा रहा है तो इसलिए यहां पर इज लगेगा। सिंपल कॉन्सेप्ट है।
लेकिन इस तरह के सेंटेंसेस में जिसमें ये रिलेटिव प्रोनाउन आता है, उसमें यहाँ पर जो वर्ब आएगी वो रिलेटिव प्रोनाउन के पहले जो वर्ड दिया है, जिसको हम बोलते हैं एंटीसीडेंट, उसके अकॉर्डिंग आएगी। This is one of his books which have been published. तो इसका मतलब क्या है कि ये उन बुक्स में से एक है जो उसकी पब्लिश हुई है, मतलब उसकी काफ़ी सारी बुक्स पब्लिश हुई हैं, ये सेंटेंस का मतलब है। तभी तो यहाँ पर लिखा है विच हैव बीन पब्लिश्ड और ये सेंटेंस करेक्ट है, ठीक है। तो this is one of his books, यहाँ पर बुक्स आएगा और यहाँ पर हमेशा हैव आएगा। इसको आप ध्यान से देखिए, इसमें आरपी यानी रिलेटिव प्रोनाउन का यूज हुआ है और इसमें रिलेटिव प्रोनाउन का यूज नहीं हुआ है ऊपर वाले सेंटेंस में, नीचे वाले में हुआ है। This is one of his books which has been publish, ये रॉन्ग है क्योंकि यहाँ पर, अ, ये जो हैज है ये इससे जुड़ेगा जो कि प्लूरल है। लेकिन ओनली वन, देखिए, देखिए इसको तो आप ध्यान से देखिए, this is only one of his books that is available here. यहाँ पर ओनली वन है, मतलब उसकी बुक्स तो काफी ज्यादा हैं, लेकिन यहाँ पर उसकी एक ही बुक अवेलेबल है, ये सेंटेंस का मतलब है और ये सेंटेंस करेक्ट है। He is one of the players who is going to America. गलत क्यों है? क्योंकि काफी सारे प्लेयर्स अमेरिका जा रहे हैं और वह उनमें से एक है। तो यहाँ पर हम बोलेंगे प्लेयर के साथ ये जुड़ेगा और यहाँ पर हम बोलेंगे आर। तो किसी भी चीज को रटिए मत, <clears throat> कॉन्सेप्ट को आप ध्यान रखिए। I met a boy who was playing in my garden, ये सही है sentence. This is only one of the questions that was asked, ये, ये सेंटेंस सही है क्योंकि क्वेश्चन तो काफी सारे थे लेकिन उनमें से केवल ये वाला जो क्वेश्चन है ये पूछा गया था, तो ये सेंटेंस आपका सही है। Each boy and each girl, अब इसमें क्या लगाएँगे हम? देखिए इसमें आप यहाँ पर हिज भी लगा सकते हैं और हर भी लगा सकते हैं और देयर भी लगा सकते हैं। देयर आप इसलिए नहीं लगाएँगे क्योंकि ईच, ईच बॉय और ईच गर्ल ये सिंगुलर को एक्सप्लेन करते हैं, सिंगुलर को इंडिकेट करते हैं। ईच का मतलब होता है प्रत्येक, देखिए इसमें एक आ रहा है तो ईच बॉय का मतलब है प्रत्येक लड़का और ईच गर्ल का मतलब है प्रत्येक लड़की, मतलब ये सिंगुलर एक्सप्रेशंस हैं। तो देयर नहीं आएगा, हिज या हर में से कोई भी एक आएगा। लेकिन हिज या हर में से हम क्या लेंगे? हिज या हर में से जो भी यहाँ पर पास वाला नाउन है उसके अकॉर्डिंग हम लेंगे। तो हिज और हर के गर्ल यहाँ पर पास में है और बॉय दूर है, तो गर्ल के अकॉर्डिंग हम लेंगे। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा हर, ये मैंने लिखा हुआ है। और यहाँ पर चूँकि बॉय पास में है तो यहाँ पर आपका आंसर होगा हिज। अब यहाँ पर एवरी वन दिया है तो एवरी वन में तो दोनों ही चीजें आ सकती हैं, बॉय गर्ल मैन वीमेन दोनों ही आ सकते हैं। तो इसलिए इस सिचुएशन में हम मैस्कुलिन जेंडर जो होगा उसको हम प्रेफर करेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली इंडिकेट है कि एक लड़का और एक लड़की, एक लड़की और एक लड़का, लेकिन यहाँ पर एवरी वन है, मतलब जेंडर यहाँ पर इंडिकेट नहीं है, स्पेसिफाई नहीं है, तो इसलिए हम मैस्कुलिन जेंडर को प्रेफर करेंगे।
क्लॉज जो होता है हमेशा सिंगुलर होता है, ठीक है। क्लॉज क्या होता है ये अभी मैं बताऊंगा आपको। क्लॉज और क्लॉज सिंगुलर होगा, मतलब दो क्लॉज जुड़े हुए हैं और से तो वो एक्सप्रेशन सिंगुलर होगा, और दो क्लॉज जुड़े हुए हैं यदि एंड से तो वो एक्सप्रेशन प्लूरल होगा। क्लॉज एक सेंटेंस का ही पार्ट एक होता है जिसका खुद का एक सब्जेक्ट और एक वर्ब होती है, ठीक है। जैसे what he has done since morning is not known. अब देखिए इससे पहले जो भी पार्ट होगा वो सब्जेक्ट का होगा, ठीक है। इससे पहले जो भी ये पार्ट लिखा हुआ है ये सब्जेक्ट का पार्ट है, लेकिन ये सेंटेंस के फॉर्म में लिखा हुआ है क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पर ही एक सब्जेक्ट है और हैज डन ये पूरी वर्ब है, तो इस पार्ट को हम बोलेंगे क्लॉज, ठीक है। तो इससे पहले वाला जो पार्ट है ये एक, ये एक वर्ड के रूप में ना होके एक सेंटेंस के रूप में है, तो इसलिए इसको हम क्लॉज बोलेंगे क्योंकि ये सेंटेंस का एक पार्ट है और इसकी अपनी सब्जेक्ट और वर्ब है, ठीक है। What he has done since morning is not known, मतलब उसने सुबह से क्या किया है ये किसी को पता नहीं है। तो इस तरह के सेंटेंसेस में ये जो क्लॉज होगा इसको सिंगुलर माना जाएगा, और यहाँ पर हमने इज लिया है इसलिए ये सेंटेंस यहाँ पर करेक्ट मैंने दिखाया है, ये सेंटेंस करेक्ट है। व्हाट, अब देखिए व्हाट यहाँ पर मैंने ही हैज लिखा है और यहाँ पर मैंने क्या कर दिया है हैज ही, इसलिए ये सेंटेंस गलत हो गया है। सेंटेंस गलत क्यों हो गया है? क्योंकि ही हैज मैं अफर्मेटिव सेंटेंस में लिखता हूं और हैज ही जो लिखता हूं वो मैं लिखता हूं क्वेश्चन सेंटेंस में, व्हाट ही हैज डन। अब चूंकि ये क्वेश्चन नहीं है इसलिए हैज ही यहां पर गलत है, यहां पर होगा ही हैज। तो इसको आपको इस तरीके से समझना है। यहां पर आप देखिए what he has done, what he has been doing since morning make him happy. अब यहां पर ये जो क्लॉज है ये सिंगुलर में है, what he has been doing since morning, वह सुबह से क्या कर रहा है वह उस, उसको हैप्पी करता है, वह उसको खुश करता है, मतलब वह जो सुबह से कर रहा है वो चीज़ उसको खुश करती है। तो चूंकि क्लॉज दिया है यहाँ पर ये पूरा एक क्लॉज, और क्लॉज कैसा होता है सिंगुलर होता है, तो इसलिए वर्ब कैसी आएगी सिंगुलर आएगी। तो इसलिए यहाँ पर मेक में हम क्या कर देंगे मेक्स कर देंगे। बहुत ही अच्छा ये सेंटेंस है और इस तरह के सेंटेंस एसएससी एग्जाम में और टीचर्स टीजीटी पीजीटी एग्जाम में काफ़ी आते हैं। बैंकिंग एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं इस तरह के सेंटेंस, पर्टिकुलरली क्लरिकल एग्जाम में। और यहाँ, <clears throat> यहाँ हम देखते हैं she should get married और she should remain single are his own choice. अब इसमें देखिए और से दो क्लॉज जुड़े हुए, एक क्लॉज ये है और से पहले और एक क्लॉज आपका ये है और के बाद, तो दो क्लॉज इसमें और से जुड़े हैं, इसलिए आर ना आते हुए इसमें क्या आएगा, इसमें इज आएगा। और नीचे वाले सेंटेंस में दो क्लॉज किससे जुड़े हैं, एंड से जुड़े हैं, इसलिए नीचे वाला सेंटेंस करेक्ट है, ऊपर वाला गलत है।
एक कॉन्सेप्ट ये भी बताता हूं मैं, व्हाट डज ही डू हम नहीं बोलेंगे यहां पर, हम बोलेंगे व्हाट ही डज, क्योंकि ये क्वेश्चन नहीं है। व्हाट डज ही डू तो हम तब बोलेंगे जब हम क्वेश्चन पूछेंगे कोई या क्वेश्चन लिखेंगे। चूंकि ये क्वेश्चन नहीं है इसलिए हम बोलेंगे व्हाट ही डज। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, इस कॉन्सेप्ट को आप क्लियर करिए। अब देखिए यहां पर आप देखते हैं what he does and where does he live. इसमें पहले वाला जो पार्ट है व्हाट ही डज ये करेक्ट है, लेकिन वेयर डज ही लिव यहां पर हम नहीं लिखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन नहीं है। यहां पर हम लिखेंगे वेयर ही लिव्स, जैसे ये नीचे वाला सेंटेंस है। <coughs> तो ये सेंटेंस आपका करेक्ट है। कुछ इनकरेक्ट और करेक्ट मैंने सेंटेंसेस दिए हैं यहाँ पर, इनको आप पढ़ सकते हैं। और इंडिकेशन, अ, मैंने दिया हुआ है कौन सा सेंटेंस गलत है, कौन सा सेंटेंस सही है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने वैरायटी और द वैरायटी का डिफरेंस बताया है। ए वैरायटी जो होगी वो प्लूरल होगी और द वैरायटी जो होगी वो सिंगुलर होगी। <clears throat> देखिए ए वैरायटी का मतलब है, वैरायटी का मतलब होता है कि एक ही तरह की काफ़ी सारी चीज़ें। वैरायटी का मतलब हुआ एक ही तरह की काफ़ी सारी चीज़ें, तो जो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा हैं तो इसलिए वो प्लूरल बन जाएगा। जैसे, जैसे ये सेंटेंस देखिए आप, a variety of his dress, ठीक है, तो ये गलत क्यों है? क्योंकि यहां पर मैं बोलूंगा ड्रेसेस, क्योंकि वैरायटी का मतलब होता है टाइप, उस टाइप की काफ़ी सारी ड्रेसेस। तो अब वैरायटी ऑफ हिज ड्रेसेस, अब इसमें ड्रेसेस चूंकि प्लूरल है तो इसलिए यहां पर वर लगना चाहिए। तो ऊपर वाला सेंटेंस, इसमें ड्रेस है, वर दिया है तो ड्रेस है, इसमें ड्रेसेस कर दिया है तो वॉज है, तो ऊपर वाले दोनों सेंटेंस गलत हैं। ठीक है, अब वैरायटी का मतलब सिंपल सा ये होता है कि बहुत सारी चीज़ें, उसी टाइप की बहुत सारी चीज़ें, तो इसलिए जो नाउन आएगी उसके बाद वो प्लूरल में आएगी, और जो नाउन प्लूरल में है तो वर्ब भी प्लूरल में आएगी। और द वैरायटी का मतलब होता है वेरिएशन, और वेरिएशन जो है वो एक सिंगुलर नाउन है, तो ए वैरायटी जो होगी वो प्लूरल होगी और द वैरायटी जो होगी वो सिंगुलर होगी। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। देखिए यहां पर देखिए the variety of his product, ये यहां पर एस लगेगा प्रोडक्ट में, इसलिए ये गलत है। ठीक है, और यहां पर द वैरायटी के साथ, द वैरायटी मतलब वेरिएशन, वेरिएशन सिंगुलर होता है तो इसलिए ये भी गलत है। और यहां पर आप देखें the variety of his products was excellent, ये नीचे वाला सेंटेंस सही है। उसी तरीके से ए नंबर ऑफ का मतलब होता है काफी ज्यादा, काफी सारे, तो ये प्लूरल हो गया। और द नंबर ऑफ का मतलब होता है संख्या, नंबर का मतलब क्या होता है संख्या, और संख्या कैसी होगी, हमेशा सिंगुलर होगी।
A number of students of class ninth are absent today, सही है ये सेंटेंस, क्योंकि ए नंबर ऑफ का मतलब होता है प्लूरल और प्लूरल वर्ब लगाई है यहाँ पर। The number of students in class ninth is increasing, यहाँ पर है, यहाँ पर इस सेंटेंस का मतलब है कि क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट की संख्या <coughs> बढ़ रही है, संख्या बढ़ रही है, तो संख्या कैसी है, संख्या है सिंगुलर, तो इसलिए हमने यहाँ पर इज लगाया है। और ए नंबर ऑफ जो होता है वो प्लूरल होता है। यदि आप कॉन्सेप्ट को याद रखेंगे तो कभी भी आप मात नहीं खाएँगे और रूल्स को आप रटने की कोशिश करेंगे तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे सेंटेंस दिए हैं, इसको आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, देयर अपीयर्स टू बी, देखिए इसमें फ्रेज क्या है, अ नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स, और अ नंबर ऑफ प्रॉब्लम कैसा है, प्लूरल है, तो इसलिए वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल में आएगी। ये अपीयर्स इसमें जो लगा है ये गलत है, ये भी गलत है क्योंकि इसमें नंबर ऑफ जो होता है उसके बाद प्लूरल वर्ब आती है, क्योंकि नंबर ऑफ का मतलब है संख्या या काफ़ी ज़्यादा, तो यहाँ पर एस नहीं लगा तो ये गलत हो गया। यहाँ पर अपीयर भी सही है और नंबर के बाद प्रॉब्लम्स भी लगा है, तो ये सेंटेंस आपका सही हो गया। इस तरीके से कॉन्सेप्ट को आपको <coughs> याद करना है। टाइप जो होता है वो सिंगुलर होता है और टाइप्स जो होता है वो प्लूरल होता है। यहाँ पर देखिए दिस टाइप ऑफ मशीन्स, मतलब इस तरह की मशीनें, इस तरह की मशीनों का मतलब है कि आ, उसी तरह के की कई सारी मशीन्स, ठीक है। तो यहाँ पर जो वर्ब होगी आपकी वो टाइप होगी, मशीन्स नहीं होगी। मशीन्स यहाँ पर सही लगा है, लेकिन टाइप जो कि सिंगुलर है उसके लिए वर्ब जो आएगी वो सिंगुलर में आएगी, इसलिए ये गलत है। <clears throat> दिस टाइप, अब टाइप दिस जो है वो सिंगुलर को दर्शा रहा है और टाइप आपने कर दिया प्लूरल, तो ये सेंटेंस गलत हो गया, ठीक है। दिस सिंगुलर है तो ये भी सिंगुलर होना चाहिए, तो इसलिए दिस के बाद टाइप्स आप नहीं लिखेंगे, दिस के बाद लिखेंगे टाइप, तो ये सेंटेंस इसलिए गलत है। यहाँ पर दिस के बाद टाइप भी लिखा है और यहाँ मशीन्स भी लिखा है और यहाँ पे इज भी लिखा है, तो ये सेंटेंस सही है। तो आपको क्या देखना है, आपको ये देखना है कि किस किस तरीके से सेंटेंस गलत हो सकता है, ठीक है, तब आप उसको अच्छे तरीके से सॉल्व कर पाएँगे। और इस तरह के सेंटेंस में you and not your sister, ये नॉ एंड नॉट के बाद जो सब्जेक्ट लगेगा वो प्रभावी नहीं होगा, इसमें एंड नॉट के पहले वाला जो सब्जेक्ट होगा वो प्रभावी होगा। तो यहाँ पर मेन सब्जेक्ट क्या है, you and not your sister. अब यहाँ पर मेन सब्जेक्ट क्या है, यू है, तो यू के साथ क्या वर्ब आती है, हैव आती है, हैज नहीं आती, इसलिए सेंटेंस सही है।
ऐसे ही इन एडिशन टू वाले ये सेंटेंस हैं, ठीक है, one bag in addition to five books, इसमें वॉज लगेगा क्योंकि इन एडिशन टू के बाद जो सब्जेक्ट होता है, इन एडिशन टू और एज वेल एज से जो दो सब्जेक्ट जुड़े होते हैं उनमें जो पहले वाला सब्जेक्ट होता है वो उसमें इफेक्टिव होता है। या आप मान सकते हैं कि इन जो प्रपोजिशन है, प्रपोजिशन से पहले वाला जो सब्जेक्ट है वो प्रभावी होगा, वो आपका इफेक्टिव होगा। Bread and butter are my favourite breakfast, गलत क्यों है ये? Bread and butter are my favourite breakfast, ये गलत है sentence. Bread and butter is not available होगा, bread and butter is not available, देखिए ये सही है sentence. Bread and butter is my favourite breakfast, ये सही है। Bread and butter are not available here, ये भी सही है। इसमें देखिए ब्रेड एंड बटर मिलके आपका नाश्ता बना रहे हैं और नाश्ता है सिंगुलर, तो इसलिए सेंटेंस सही है। इसमें ब्रेड एंड बटर को हम एज ए कमोडिटी देख रहे हैं, एज ए सामान देख रहे हैं, एज ए कोई भी कोई भी जो प्रोविजनल आइटम होता है उसको हम देख रहे हैं। तो ब्रेड एंड बटर यहाँ पर दो चीज़ें हैं तो इसलिए आर लगा हुआ है, ये सही है, ठीक है। और यहाँ पर ब्रेड एंड बटर को एक ब्रेकफास्ट की तरह देख रहे हैं तो ये सही है। यहाँ पर हम यहाँ पर आर लगाएंगे तो ये गलत हो जाएगा। अब देखिए ब्रेड एंड बटर, ये सेंटेंस एक्चुअली गलत है, ये सेंटेंस गलत है, ठीक है। Bread and butter is not, ये भी सेंटेंस गलत है, तो यहाँ पर तो ये गलत का निशान लगा ही है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कॉन्सेप्ट को याद रखना है। आगे हम देखते हैं India is are performing well in this series. तो यहाँ पर हम इज परफॉर्मिंग बोलेंगे या आर परफॉर्मिंग बोलेंगे? यहाँ पर हम बोलेंगे आर, क्योंकि यहाँ पर हम परफॉर्म कौन कर रहा है, परफॉर्म इंडिया कर रहा है या परफॉर्म टीम प्लेयर्स कर रहे हैं? टीम के जो प्लेयर्स हैं वो परफॉर्म कर रहे हैं सीरीज में, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर इस तरह के सेंटेंसेस में हम हमेशा आर लिखेंगे। जैसे India are performing well in this series, ये सेंटेंस सही है। और <clears throat> इसमें क्या आएगा, India is are a developing country. तो इस तरह के सेंटेंस में हमेशा हम इज लगाएंगे, तो यहाँ पर आपका इज सही होगा, ठीक है। तो इसको आप कॉन्सेप्ट को आप समझें अच्छे तरीके से। Under a tree was sleeping some strangers, ये वॉज लगा है क्योंकि यहाँ पर रियल जो सब्जेक्ट है वो स्ट्रेंजर्स है, इसलिए वॉज नहीं आएगा। तो स्ट्रेंजर्स प्लूरल है तो इसलिए वर आएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है ये भी। हंड्रेड रुपीज, ठीक है, हंड्रेड के बाद रुपीज़ जो है वो सही है, और ए हंड्रेड रुपीज़ जो है वो अपने आप में एक अमाउंट है, तो इसलिए इज़ लगाया, ये सही है। फाइव थाउजेंड रुपीज़ ये एक फिगर है, ये एक अमाउंट है, तो इज़ लगेगा, ये सही है। यहाँ पर आप आर लगा देंगे, यहाँ पर आप आर लगा देंगे तो ये गलत हो जाएगा। फाइव किलोमीटर्स ये सही है, लेकिन ये अपने आप में एक डिस्टेंस है, एक अमाउंट है, तो इस जो लगा है वो सही है। <clears throat> यहाँ पर आप आर लगा देंगे, किलोमीटर में से आप एस हटा देंगे तो गलत हो जाएगा वो। डिजिट्स के बाद जब हंड्रेड थाउजेंड पाउंड जब आते हैं, डिजिट्स के बाद, जैसे डिजिट के बाद ये लगा हुआ है, जैसे डिजिट के बाद मैंने बोला है टू हंड्रेड, तो ये गलत है। डिजिट के बाद मैं हंड्रेड, थाउजेंड, डजन या पाउंड, इनमें एस नहीं लगाऊंगा। ठीक है, किलोमीटर हंड्रेड क्या है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट है। ठीक है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट है, ये यूनिट ऑफ डिस्टेंस है। तो यूनिट ऑफ मेजरमेंट जितने भी होते हैं उसमें मैं डिजिट्स के बाद एस नहीं लगाऊंगा। तो टू हंड्रेड यहां पर ये है, ये गलत है, इसलिए two hundreds rupees is not a big amount, ये सेंटेंस गलत है आपका। और two hundred rupees is not a big amount, ये सेंटेंस आपका सही है। ठीक है, इस तरीके से आपको इन कॉन्सेप्ट्स को समझना है। किलोमीटर्स में आप एस लगा सकते हैं, लेकिन हंड्रेड, थाउजेंड, डजन, पाउंड इसमें आप एस तब नहीं लगाएंगे जब इनसे पहले कोई न्यूमेरल होगा। वैसे आप इनमें भी एस लगा सकते हैं, मतलब आप बोल सकते हैं कि hundreds of people, thousands of people, इस तरीके से बोल सकते हैं, लेकिन इनसे पहले जब डिजिट लगी होगी तब आप एस नहीं लगा सकते। यहाँ पर मैंने काफ़ी डिटेल में इनका मतलब दिया है कि हंड्रेड का मतलब सौ होता है, थाउजेंड का मतलब एक हज़ार होता है, पाउंड <clears throat> पाउंड का मतलब पॉइंट फोर फाइव के जी या सिक्स आउंस होता है, स्टोन का मतलब चौदह पाउंड या सिक्स पॉइंट थ्री फाइव किलोग्राम होता है। ठीक है, स्कोर का मतलब ट्वेंटी होता है, <clears throat> हंड्रेड वेट का मतलब फिफ्टी पॉइंट एट के जी होता है, या एल बी हम पाउंड को बोलते हैं। ठीक है, एल बी लिब्रा पॉन्डो, इसका ऐसे लैटिन वर्ड है ये, एल बी हम इसको बोलते हैं, तो ये पाउंड के लिए ही हम इसको यूज़ करते हैं। ग्रॉस बारह दर्जन को हम ग्रॉस बोलते हैं, एक सौ चवालीस को। और यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल सेंटेंस दिए हैं मैंने। <clears throat> देखिए, ये हंड्रेड से पहले यहाँ पे ए लगाया, ये सही है। यहाँ पर नंबर्स हंड्रेड्स ऑफ पीपल, इस तरह से आप बोल सकते हैं, ये सेंटेंस सही है, लेकिन टू के बाद हंड्रेड में एस नहीं लगाएंगे तो ये सेंटेंस आपका सही है। इसमें रुपी में आप यहाँ पर एस और लगाएंगे, ये सेंटेंस आपका सही है।
यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं ये I bought three dozen oranges, ये थ्री के बाद डजन में एस नहीं लगा हुआ है, ये सेंटेंस सही है आपका। Some people reach the age of five stone and twenty, ठीक है, तो स्टोन में इसमें एस नहीं लगा है तो ये सेंटेंस सही है आपका। ये यहाँ पर आप स्कोर भी लिख सकते हैं एक्चुअली, स्कोर स्टोन का मतलब तो six, six point three five K G होगा, तो यहाँ पर स्कोर भी हो सकता है एक्चुअली, स्कोर यहाँ पर सही होगा। और यहाँ पर हम देखते हैं the car cost me five thousand rupees, ये सेंटेंस सही है। ही वेज अबव नाइन स्कोर, तो यहाँ पर एक्चुअली यहाँ पर आपका होना चाहिए स्टोन होना चाहिए यहाँ पर। स्कोर्स ऑफ पीपल ये सही है, हंड्रेड्स ऑफ पीपल ये सही है, थाउजेंड्स ऑफ फैंस ये सही है। <clears throat> मेजॉरिटी क्या होता है? मेजॉरिटी को यदि आप पूरे ग्रुप को आप देख रहे हैं तो मेजॉरिटी सिंगुलर होगी, और यदि मेजॉरिटी ऑफ पीपल आप बोल रहे हैं तो वो प्लूरल होगा। देखिए the majority of email users, मतलब मेजॉरिटी का नॉर्मली मतलब होता है आधे से ज़्यादा। The majority of email users हमेशा इसमें हम आर का प्रयोग करेंगे। अ नाइन्टी परसेंट मेजॉरिटी इज, अब यहाँ पर इसको हम परसेंट के फॉर्म में ले रहे हैं तो इसलिए ये सिंगुलर होगी, ठीक है, ये सेंटेंस सही है आपका। और majority should be used only with countable noun, केवल हम इनको काउंटेबल नाउन के साथ ही इस वर्ड को यूज़ करते हैं मेजॉरिटी को। इफ़ द मेजॉरिटी विंस, तो यहाँ पर मेजॉरिटी का मतलब है बहुमतता या एब्स्ट्रैक्ट नाउन की तरह इसको हम यूज़ कर रहे हैं, तो ये एक वर्ड है, ये सिंगुलर होगा तो इसलिए इसमें एस लगा है जो कि सही है। यहाँ पर मैंने टाइप जो होता है वो सिंगुलर होता है, टाइप्स जो होता है वो प्लूरल होता है। टाइप से पहले दिस आएगा, टाइप्स, टाइप से पहले दीज आएगा, इसको आप हमेशा आप ध्यान रखिए। <clears throat> और कुछ सेंटेंस मैंने इसमें दिए हैं, इन सभी को आप आराम से पढ़ सकते हैं, इन सेंटेंसेस को, सारे करेक्ट सेंटेंसेस हैं ये, ठीक है। और इस वीडियो के बारे में यहाँ पर अपना फीडबैक दीजिए, मुझे बताइए कैसा लगा आपको ये वीडियो, और कुछ एरर आपको लगी हो, कुछ गलती लगी हो, कुछ भी आपको, अ, लगा हो इसमें, तो आप ज़रूर अपना फीडबैक इस नंबर पर या इस ईमेल आईडी पर मुझे दें। इंग्लिश एडवांटेज ग्रुप को आप ज़रूर ज्वाइन करें, और, अ, फेसबुक पर है ये, यहाँ पर सारे नोटिफिकेशंस आपको मिल, अ, मिलते रहेंगे। So thank you very much for watching this video, thank you.